So hello guys what's up I hope you are doing well so आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वेरियस टाइप्स के alcohols की acidity के बारे में। जो हमारे पास अलग अलग टाइप के अल्कोहल होते हैं, कुछ प्राइमरी होते हैं, कुछ सेकेंडरी होते हैं और कुछ टर्शरी होते हैं, उनकी जो acidity का जो सीक्वेंस है वो इस वीडियो में हम देखेंगे और उसका रीज़न देखेंगे कि वो सीक्वेंस क्यों बनता है। तो my name is Rajendra, welcome at the platform of Study Smart. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि मैं इस डिफरेंस पर आऊँ, मैं आपको प्राइमरी अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल और टर्शरी अल्कोहल के बारे में कुछ बता दूँ। सो, जैसा कि हमें पता है कि एज we know कि अगर हमारे पास मान लीजिए एक कार्बन एटम है, ये ओ OH मेरे पास फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, H H R H C, एक minute, R R O H H R C R R O H. तो यहाँ पर मैंने तीन टाइप के alcohols बनाए। अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर मैंने थ्री टाइप के अल्कोहल बनाए। ये फर्स्ट टाइप है, सेकंड टाइप है और थर्ड टाइप है। One degree, two degree and three degree. So पहले वाला हमारे पास प्राइमरी अल्कोहल है, सेकंड वाला हमारे पास सेकेंडरी अल्कोहल है और तीसरे वाला हमारे पास टर्शरी अल्कोहल है। इनको प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी हमने कैसे आइडेंटिफाई किया? सबसे पहले हमें फंक्शनल ग्रुप देखना है। फंक्शनल ग्रुप क्या है? अल्कोहल में फंक्शनल ग्रुप कौन सा होता है? OH, ठीक है। अब जो ये फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, इस कार्बन के साथ ये जुड़े हैं, ठीक है। अब ये वाला कार्बन हमने, इस कार्बन में हमने देखना है कि कितने एल्काइल ग्रुप जुड़े हुए हैं। अगर जो फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन ने कैरी किया है, अगर उसके पास ओनली वन एल्काइल ग्रुप है तो वो होगा प्राइमरी अल्कोहल, ठीक है। सेकंड, अगर जो कार्बन और कार्बन, वो वाला कार्बन जिसने OH ग्रुप को अपने साथ मेंटेन करके रखा है, अगर उसके साथ दो एल्काइल ग्रुप हमारे पास लगे, यहाँ देखिए आर आर दो ग्रुप है, आर मीन्स एल्काइल ग्रुप, दो एल्काइल ग्रुप अगर लगे तो हम कहेंगे सेकेंडरी, ठीक है। अब तीसरे में क्या है, अगर तीन एल्काइल ग्रुप हमारे पास उस कार्बन के साथ लगे हैं जिसने OH को अपने साथ बांधे रखा है, उसको हम कहेंगे टर्शरी अल्कोहल, ठीक है, उसको हम कहेंगे टर्शरी अल्कोहल। अब इनकी acidity हम एक एक करके देखेंगे कि किसकी acidity सबसे ज़्यादा होती है और किसकी acidity जो है सबसे कम होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में डिफरेंस। ये सारा हम बाद में करेंगे। आप जो मैं अभी यहाँ पर बताऊंगा वो आपको ध्यान से देखना है, क्योंकि अगर जो मैंने यहाँ बताया वो अगर आपको याद रह जाता तो जो आंसर है आप इसका ईजिली जो है अपने आप अपने वर्ड्स में लिख सकते हो। सो let's start. सबसे पहले लिखते हैं हम, बनाते हैं हम प्राइमरी alcohols को, R C H H O और इस तरह से एच, ठीक है। ये मेरा प्राइमरी हो गया। अब सेकेंडरी बनाता हूं मैं यहाँ पर R C आर एच ओ एच और नीचे मैं टर्शरी बनाता हूँ, R C R R O H, इस तरह से है ये, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइमरी की। प्राइमरी को वन डिग्री भी हम लिखते हैं, one degree means one degree को भी प्राइमरी को ही कहते हैं, ठीक है। One degree primary, two degree secondary और थ्री डिग्री हमारे पास रहता है टर्शरी, ठीक है। अब आपने पढ़ा होगा इंडक्टिव इफेक्ट के बारे में, ठीक है। इंडक्टिव, इंडक्टिव इफेक्ट हमने, हमारे हमने पढ़ा है कि दो टाइप का होता है, एक तो प्लस आई इफेक्ट होता है हमारे पास और एक हमारे पास माइनस आई इफेक्ट होता है, ठीक है। अब जो ये हमारे पास आर वाले जो आर वाले जो एल्काइल ग्रुप होता है उसके पास होता है plus I effect. Plus I effect means अगर ये चेन में अगर एल्काइल ग्रुप हो तो वो अपने इलेक्ट्रॉन को जो है चेन में आगे की ओर पुश करता है, मतलब अपने से दूर धकेलता है, ठीक है। अपने से दूर धकेलने की अगर कैपेसिटी है तो उसको हम कहते थे प्लस आई इफेक्ट। अगर अपनी तरफ खींचने की कैपेसिटी है तब हम कहते थे माइनस आर इफेक्ट, ठीक है। यहाँ पर हम कौन सा है प्लस आई इफेक्ट, क्योंकि आर जो है अपने इलेक्ट्रॉन को जो है आगे की ओर पुश कर सकता है, ठीक है ना। आर मतलब पुश कर नहीं सकता, मतलब करेगा, क्योंकि आर के पास जो है प्लस आई इफेक्ट होता है, ठीक है। प्लस आई, अब फर्स्ट केस, सबसे पहले हम फर्स्ट केस में देखते हैं एल्काइल के, एल्काइल ग्रुप are के, आर ग्रुप के पास है कौन सा इफेक्ट, प्लस आई इफेक्ट। उसकी वजह से ये जो है आर जो है सी के ऊपर जो है इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को बढ़ाने की कोशिश करेगा, ठीक है। पहले मैं आप फंक्शनल ग्रुप पे आ जाओ, पहले इसकी बात करते हैं, इस वाले की बात करते हैं पहले, ओ और एच की, ठीक है। अब आपको पता है कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू हाइड्रोजन, इसलिए ऑक्सीजन क्या कोशिश करता है, ऑक्सीजन ये कोशिश करता है कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का जो बॉन्ड है अकेले ही खाया जाए। ऑक्सीजन ये सोचता है कि मैं सारे के सारे इलेक्ट्रॉन खुद ले जाऊं, ठीक है, और अपनी तरफ खींचने की कोशिश भी करता है क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। यहाँ पर भी ओ और एच के बीच में पोलैरिटी है। पोलैरिटी मीन्स अब जैसे ही ऑक्सीजन जो है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बॉन्ड को अपनी तरफ खींचेगा, इसके ऊपर आ जाएगा partially positive, partially negative charge, इसके ऊपर आ जाएगा पार्शियली पॉजिटिव चार्ज। वैसे यहाँ भी होगा पार्शियली नेगेटिव, यहाँ भी पार्शियली पॉजिटिव, यहाँ भी पार्शियली नेगेटिव, पार्शियली पॉजिटिव। अब पोलैरिटी तो तीनों, तीनों केस में बन रही है। पोलैरिटी मीन्स दो पोल बन रहे हैं, हर जगह दो पोल बन रहे हैं। पोलैरिटी तो हर एक केस में हमारे पास है, प्राइमरी एल्कोहल में भी है, सेकेंडरी में भी है और टर्शरी में भी है, ठीक है। ये प्राइमरी है, ये सेकेंडरी है और ये टर्शरी है, ठीक है। अब डिपेंड करता है पीछे वाला, जो पीछे वाला ग्रुप लगा है जिसके साथ ये अटैच है ये अल्कोहलिक ग्रुप, वहां पर क्या है, वो इसकी acidity को जो है इंपैक्ट करेगा, ठीक है। अब यहां पर आपको पता लग गया कि ओ और एच के बीच में पोलैरिटी तीनों केस में है, ठीक है, तीनों केस में हमारे पास पोलैरिटी है, ठीक है। अब हम बात करें अगर थ्री डिग्री से हम बात करते हैं टर्शरी से, ठीक है। अब आर के पास क्या है, आर के पास हमारे पास है प्लस आई इफेक्ट है आर के पास, मीन्स इलेक्ट्रॉन को ये आगे की ओर धकेलेगा। अब ये क्या कर रहा है देखिए, ये इलेक्ट्रॉन आगे दे रहा है, ये भी इलेक्ट्रॉन आगे दे रहा है, ये भी इलेक्ट्रॉन आगे दे रहा है, ठीक है। इसकी वजह से कार्बन के ऊपर क्या हो रहा है, कार्बन के ऊपर जो है इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी जो है कार्बन के ऊपर बहुत ज़्यादा हो रही है। अब कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में अगर हम बात करें, तो यहाँ पर भी ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है कार्बन की अपेक्षा, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे जैसे ये आर ग्रुप जो है कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को बढ़ाएँगे, ठीक है ना, plus R effect, plus I effect की वजह से जब आर जो है इस कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को बढ़ाएँगे तो ये कार्बन क्या करता है, कार्बन जो है ये भी जो है आगे की ओर पुश करेगा इलेक्ट्रॉन्स को, आगे की ओर पुश कर गया, कर दिए इलेक्ट्रॉन, तो वो कहाँ चले गए, ऑक्सीजन के पास चले गए, ठीक है। ऑक्सीजन जो, ऑक्सीजन तो इलेक्ट्रॉन का भूखा है, ठीक है, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएँगे, ऑक्सीजन के पास चले जाएँगे, ठीक है। जैसे ही सारे के सारे इलेक्ट्रॉन जो है ऑक्सीजन के पास चले जाएँगे तो इसका जो ये जो पार्शियली नेगेटिव चार्ज है ये थोड़ा कम होने लगेगा, ठीक है। पार्शियली नेगेटिव चार्ज जो है कम होने लगेगा, तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कि ओ और एच के बीच की पोलैरिटी जो है कम होने लगेगी, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये जो ओ है ये हाइड्रोजन, जो ये ओ है ये ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच के इलेक्ट्रॉन को, के ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड है उसके इलेक्ट्रॉन को ये ऑक्सीजन अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। अब जब इसको पीछे से इलेक्ट्रॉन की सप्लाई हो रही है इस ऑक्सीजन को, जब इसको ऑक्सीजन को पीछे से ही इलेक्ट्रॉन की सप्लाई हो रही है तो इसको क्या जरूरत है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच के बॉन्ड को अपनी तरफ खींचने की, ठीक है ना। मतलब इसको तो इलेक्ट्रॉन की पूर्ति पीछे से ही हो रही है, ठीक है। तो इसको जो है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का जो ये बॉन्ड है यहाँ पर, इसकी पोलैरिटी घट जाएगी। मींस जो ये पार्शियली नेगेटिव और पार्शियली पॉजिटिव जो ये हमारे पास दो पोल बनते थे ये नहीं बन पाएँगे, ठीक है, ये नहीं बन पाएँगे क्योंकि जो है ऑक्सीजन का जो पार्शियली नेगेटिव चार्ज है वो पीछे से ही जो है हमारा न्यूट्रल हो रहा है, ठीक है। इसकी वजह से क्या हो जाएगा, इसकी वजह से हमारे पास जो है ओ और एच के बीच की पोलैरिटी जो है काफ़ी कम हो जाएगी, और जितनी कम पोलैरिटी हमारे पास होती है उतना ही मुश्किल होता है बॉन्ड को तोड़ना, ठीक है। अब देखिए ओ और एच की पोलैरिटी तो कम हो गई, मतलब इस बॉन्ड को तोड़ना मुश्किल है, बॉन्ड को तोड़ना मुश्किल है मींस हाइड्रोजन, हाइड्रोजन आयन को यहाँ से धकेलना, यहाँ से धकेलना यहाँ से मुश्किल है, हाइड्रोजन आयन को यहाँ से निकालना मुश्किल है, मींस, मींस ये एक वीक एसिड है, ये एक वीक एसिड है, ठीक है ना। वीक एसिड, एसिड को किस, किन, किन मॉलिक्यूल्स को हम एसिड कहते हैं, वो वाले मॉलिक्यूल्स जिनके पास जो है हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन को एक हाइड्रोजन आयन को रिलीज करने की कैपेसिटी होती है, उनको हम कहते हैं एसिड। हम बात करें ब्राउनस्टेड एसिड की, ठीक है, उनको कहते हैं ब्राउनस्टेड एसिड, मतलब जो एक हाइड्रोजन आयन को रिलीज करने की कैपेसिटी रखते हैं। अब देखिए क्या इसके पास कैपेसिटी है, क्या टर्शरी अल्कोहल के पास कैपेसिटी है हाइड्रोजन को रिलीज करने की, ठीक है। हालाँकि इसकी होगी तो होगी इसके पास हाइड्रोजन, हालाँकि ये भी एसिड है, ठीक है, इसके पास भी जो है हाइड्रोजन को रिलीज करने की कैपेसिटी होगी, लेकिन बाकियों का कंपैरिजन में मैं, मैं कह रहा हूँ, ठीक है, जो प्राइमरी और सेकेंडरी है इनसे कंपैरिजन में कह रहा हूँ, ठीक है। अब जो यहाँ पर ओ और एच के बीच की पोलैरिटी बहुत कम है, इसलिए जो है ओ और, ओ और एच के बीच का बॉन्ड तोड़ना जो है काफ़ी डिफिकल्ट होगा, ठीक है, इसलिए जो है ये एक वीक एसिड है, ये थ्री डिग्री जो है वीक एसिड होगा, ये उतना ज़्यादा एसिडिक नहीं होगा, ठीक है, एज कंपेयर टू ऊपर वाले। ऊपर अब हम सेकेंडरी वाले पर चलते हैं, सेकेंडरी वाले अगर सेकंड केस में आओ, यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर आ जाइए इस केस में, ठीक है। इस केस में हमें क्या दिख रहा है, अब देखिए कितने एल्काइल ग्रुप है, दो एल्काइल ग्रुप है, एक एल्काइल ग्रुप, दो एल्काइल ग्रुप, ठीक है। अब यहाँ पर भी बिल्कुल सेम सिनेरियो है जो थ्री डिग्री में हुआ था, ठीक है। अब देखिए ये दो कार्बन, ये जो दो एल्काइल ग्रुप है, ये जो दो आर ग्रुप है, ये कार्बन के ऊपर जो है इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ा रहे हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ा रहे हैं तो कार्बन से जो है, कार्बन और ऑक्सीजन के बॉन्ड जो है आगे की ओर खिसक रहा है, ठीक है, इस तरह से। अब जो ऑक्सीजन के ऊपर जो पार्शियली नेगेटिव चार्ज था वो थोड़ा न्यूट्रल हो रहा है, ठीक है, क्यों क्यों हो रहा है न्यूट्रल? क्योंकि इसको जो है पीछे से जो है इलेक्ट्रॉन मिल रहा है, ठीक है, न्यूट्रल नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पर जो है negative charge, partially negative charge था। ये जो इलेक्ट्रॉन इसने पहले हाइड्रोजन से खींचे थे, हाइड्रोजन से जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की तरफ पहले खिसके हुए थे, ये जो नेगेटिव चार्ज है ये आगे की ओर फिर से पुश हो जाएगा ऑक्सीजन की तरफ। क्यों पुश होगा ये? क्योंकि यहाँ पर जो है इसको जो है कार्बन की जो ये चेन है पीछे लगी हुई, जो हाइड्रोकार्बन की जो चेन है, वहाँ से जो है इलेक्ट्रॉन की पूर्ति हो रही है, ठीक है। इसलिए ये जो नेगेटिव चार्ज इस ऑक्सीजन ने हाइड्रोजन की तरफ से खींचा था, ये जो है ऑक्सीजन हाइड्रोजन को वापस कर देगा और इसको इलेक्ट्रॉन की पूर्ति कहाँ से हो रही है? पीछे से हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पर भी अगर हम देखें तो ओ और एच के बीच की पोलैरिटी यहाँ पर कम हो रही है। क्यों हो रही है कम? ओ और एच के बीच की पोलैरिटी कम क्यों हो रही है? क्योंकि यहाँ पर भी जो है दो दो एल्काइल ग्रुप है, दो एल्काइल ग्रुप जो है, दो एल्काइल ग्रुप की वजह से कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ रही है। कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ी तो वो आगे ऑक्सीजन तक जाएगी, ठीक है। ऑक्सीजन तक जब तक जब कार्बन की डेंसिटी जाएगी, ऑक्सीजन तक जब ऑक्सीजन तक जब, जब हमारे इलेक्ट्रॉन्स की डेंसिटी जाएगी तो क्या होगा, ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन की भूख जो है कम हो जाएगी, और जितनी कम ऑक्सीजन की भूख होगी उतना ही ये कम खींचेगा ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ, ठीक है। इसलिए जो है इस केस में भी जो है पोलैरिटी जो है ओ और एच बॉन्ड की काफ़ी कम होगी, ठीक है। इस केस में भी हमारे पास पोलैरिटी काफ़ी कम होगी। सो वन सेकेंड, एक सेकेंड। सो यहाँ पर थे हम टर्शरी, और मैं अब प्राइमरी और सेकेंडरी को ही बताता हूँ आपको। मैं हम थे सेकेंडरी के ऊपर आर सी आर आर, पहले सेकेंडरी पर लगे थे हम, सेकेंडरी पर थे पहले। ये था एच हमारे पास, ये था आर, ये है हम, ये, ओ सॉरी, ये हमारे पास था यहाँ पर ओ, ठीक है, इस तरह से था, इस तरह से था ये, ये, और ये था हमारे पास टर्शरी, ये था हमारे पास टर्शरी, ठीक है। सेकंड वाले केस, इस, इस वाले केस की हम बात कर रहे थे, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर भी यहाँ से इलेक्ट्रॉन आगे जा रहे हैं, यहाँ से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं। कार्बन के इलेक्ट्रॉन, कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ रही है, कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ी तो इलेक्ट्रॉन आगे भी खिसकेंगे, ठीक है। आगे खिसके तो क्या हो गया, ऑक्सीजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ रही है, ठीक है। ऑक्सीजन के ऊपर जब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ रही है तो इसकी इलेक्ट्रॉन की भूख कम हो रही है। इलेक्ट्रॉन की भूख कम होगी तो मतलब ओ और एच के बीच के जो बॉन्ड है ना उसकी पोलैरिटी घट जाएगी। मीन्स ऑक्सीजन क्यों खींचेगा, अब आप खुद सोचिए, जब इसको ऑक्सीजन को पीछे से इलेक्ट्रॉन की सप्लाई हो रही है तो ये हाइड्रो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बॉन्ड को अपनी तरफ क्यों खींचेगा, ठीक है ना, ये काम क्यों करेगा जब इसको फ्री में इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं पीछे से, ठीक है। तो इसलिए क्या होगा, ओ और एच के बीच की पोलैरिटी कम है, इसलिए जो है टू डिग्री भी हमारा जो है, टू डिग्री जो एल्कोहल है हमारा, उसकी acidity भी कम होगी। लेकिन जो टू डिग्री एल्कोहल है हमारे, उसकी acidity ज़्यादा होगी as compare to three degree. मतलब जो सेकेंडरी वाले एल्कोहल है, ये वाला हमारे पास सेकेंडरी एल्कोहल है क्योंकि इसमें दो एल्काइल ग्रुप लगे हैं, इसकी जो हमारी acidity है, जो सेकेंडरी एल्कोहल की acidity है वो ज़्यादा होगी as compare to, as compare to tertiary की, ठीक है। टर्शरी में तीन एल्काइल ग्रुप थे, जितने एल्काइल ग्रुप हो गए उतनी जो है ओ और एच के बॉन्ड की पोलैरिटी घटेगी। जितनी ओ एच, ओ और एच के बीच की पोलैरिटी घटेगी उतना मुश्किल होगा ओ और एच के बॉन्ड को तोड़ना। जितना मुश्किल होगा ओ और एच के बीच के बॉन्ड को तोड़ना, मतलब उतना ही वो वीक एसिड होगा वो मॉलिक्यूल, ठीक है। ऑन द अदर हैंड, तो यहाँ पर ये ये वाला डिस्कस कर लिया था हमने, ठीक है। अब हम बात करते हैं प्राइमरी वाला, ये प्राइमरी वाला मान लीजिए, ये प्राइमरी वाला, ठीक है। अब अगर इस केस में अगर हम देखें, इस केस में अगर हम देखें तो मैंने ये बनाया, मैंने प्राइमरी अल्कोहल, ठीक है। इस केस में देखिए कितने एल्को-, कितने एल्काइल ग्रुप लगे हैं कार्बन के साथ जिसने ओ और एच को कंटेन किया हुआ है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक एल्काइल ग्रुप लगा है, ठीक है। अब हमें पता है कि आर के ऊपर इंडक्टिव इफेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ओनली वन एल्काइल ग्रुप जो है कार्बन के साथ जुड़ा है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, ये, ये, ये वाला जो एल्काइल ग्रुप है कार्बन के ऊपर क्या करेगा, कार्बन के ऊपर ये इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ा रहा है, ठीक है। कार्बन के ऊपर ये इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ा रहा है, इससे जो है कार्बन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ गई, ठीक है। अब सी और ओ के इलेक्ट्रॉन आगे की ओर पुश होते जाए, इस तरह से आगे की ओर पुश हो रहे हैं, ठीक है। इस केस में भी जो है ओ और एच के बॉन्ड की पोलैरिटी कम हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर हम कंपेयर करें सेकेंडरी और टर्शरी से इसको, तो सबसे ज़्यादा जो acidity होगी वो होगी प्राइमरी वाले की, ठीक है, क्योंकि इसमें उतने ज़्यादा एल्काइल ग्रुप नहीं, इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही एल्काइल ग्रुप लगा है, ठीक है। यहाँ पर जो है ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन की भूख शांत नहीं हो पाएगी, ठीक है ना, उतनी ज़्यादा शांत नहीं हो पाएगी, ठीक है। इसलिए ये क्या करेगा, ओ और एच के बीच में जो बॉन्ड बना है उसके इलेक्ट्रॉन को ऑक्सीजन अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगी, ठीक है, क्योंकि पीछे से जो है ज़्यादा जो है इलेक्ट्रॉन की सप्लाई इसको नहीं हो पा रही थी, जैसा कि हमने सेकेंडरी और टर्शरी वाले में देखा, ठीक है। सिंपल कहने की बात यह है कि जितने एल्काइल ग्रुप हमारे पास लगे होंगे, जितने एल्काइल ग्रुप हमारे पास लगे होंगे उतनी कम होगी ओ और एच बॉन्ड की पोलैरिटी, ठीक है। जितनी कम होगी ओ और एच के बीच की पोलैरिटी, मतलब उस बॉन्ड को तोड़ना मुश्किल है और वो उतना ही जो है हमारा वीक, अ, एसिड होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम ये सीक्वेंस लिख सकते हैं कि वन डिग्री, वन डिग्री जो सबसे एसिडिक है, उससे कम हमारा टू डिग्री है और सबसे कम हमारा था थ्री डिग्री, ठीक है। अब हम इसको देखते हैं ऊपर से, ये देखिए बिल्कुल वही चीज़ है जो मैंने बताई। The order of acidic strength among various type of alcohols is, अब देखिए सबसे ज़्यादा किसकी है, प्राइमरी की, दूसरी सेकेंडरी, तीसरी कौन सी है, tertiary. This order can be explain in terms of electron releasing inductive effect of alkyl group. अब देखिए सिर्फ और सिर्फ एक यहाँ पर लॉजिक लगा, इंडक्टिव इफेक्ट वाला, ठीक है ना, उसी से जो है पूरा क्वेश्चन हमारा सॉल्व हुआ। The alkyl group are electron releasing group and they increase the electron density around the oxygen. ये मैंने आपको पूरा बता दिया, आप इनके स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से।
इसके आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। The alkyl group are electron releasing groups and ये मैंने सारा आपको बता दिया, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। As a result the electron of O H bond can not be drawn strongly toward oxygen and O H remains strong. ये सारा का सारा मैंने आपको बता दिया, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लो, उसके बाद नोट कर लीजिए इसको। वुड बी, वुड बी से आगे यहाँ तक maximum in tertiary alcohols and least in primary alcohols. So ये था सीक्वेंस वेरियस टाइप के alcohols का, इनकी acidity, जो alcohols की acidity थी उनका सीक्वेंस हमने इस वीडियो में देखा। सो I hope कि आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।